Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या वायरल चल रहा है, बेरोजगारी और अनभक्ति लोगों से क्या नहीं करवा रही है, मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा आपके साथ अपडेट। साथ ही साथ शेयर करेंगे आपके साथ कि गोदी मीडिया की फजीयत होती हुई दिख रही है, क्योंकि ग्राउंड पर रिपोर्टिंग करने पहुंचे हुए थे और जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने आरोप लगाया है पेपर लीक का, उन्होंने किस तरीके से गोदी मीडिया के पत्रकारों को खदेड़ा है। साथ ही साथ शेयर करेंगे आपके साथ कि इस वक्त सोशल मीडिया पर हैशटैग ध्रुव राठी ट्रेंड कर रहा है, उसके पीछे क्या वजह है और छोटे बड़े कई सारी अपडेट्स होने वाले हैं इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश के चैनल को सब्सक्राइब और रीच के लिए लाइक शेयर कमेंट करना ना भूला करें। जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बताया कि अनभक्ति और बेरोजगारी लोगों से क्या नहीं करवा रही है, आपके साथ रिपोर्ट शेयर करना चाहेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक पांच धमकी भरे मेल्स भेजे जा चुके हैं मुकेश अंबानी को, और पांचवें मेल के बाद पुलिस ने जिस तरीके से ढूंढा है उस शख्स को जो अपने आप को शादाब खान बता रहा था। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि 21 साल का ये बीकॉम का छात्र है और पहले तो इसने 40 करोड़ से शुरुआत करी थी, पहले 40 करोड़ की मांग करी, फिर उसके बाद बढ़ता गया और उसके बाद 400 करोड़ की मांग कर डाली और धमकी भरे मेल जो है वो मुकेश अंबानी को भेज रहा था शादाब खान नाम से। और इस मेल के अंदर ये भी कहने की कोशिश कर रहा था कि पकड़ सको अगर पकड़ सको तो, यानी catch me if you can. जब पुलिस को देखा अपने दरवाजे पर तो सारी हवा निकल गई। पूरी रिपोर्ट तब निकल के आई जिस तरीके से जो अनभक्तों की मीडिया है वो लगातार बिना तथ्य के, बिना जांच के, बिना किसी बड़ी कार्रवाई के बाद की किसी रिपोर्ट को पेश करने से पहले ही जिस तरीके से वो नाम का इस्तेमाल करने लगते हैं आपकी स्क्रीन पर। यह अनभक्तों की मीडिया है, नाम है organiser, voice of the nation. जी हाँ, लिखा है उन्होंने कि मुकेश अंबानी को फ्रेश थ्रेटनिंग ईमेल्स मिले हैं शादाब खान से, क्योंकि इससे पहले भी मुकेश अंबानी को कई ऐसे मेल्स मिल चुके हैं शादाब खान से, उन्होंने इग्नोर किया, लेकिन इसके बाद लगातार उनको ऐसे मेल्स मिलते जा रहे हैं। रिपोर्ट जब सामने आई तो पता चला कि शादाब खान निकला राजवीर खान, जी हाँ, 21 साल का बीकॉम का छात्र है। तो जिस तरीके से मैंने बताया कि बेरोजगारी और अनभक्ति जो है वो लोगों से ये सब कुछ करवा रही है, पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और जिस तरीके से अनभक्तों की मीडिया इसको रिपोर्ट कर रही थी, अब उनके खेमे में सन्नाटा मालूम होता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि गौ रक्षकों को अब बिरयानी की दुकानों से आपत्ति है।
गौरक्षक संगठन के पदाधिकारियों का कहना है कि शहर में इन दिनों बिरयानी की दुकानों की बाढ़ सी आ गई है।
सोशल मीडिया पर वीडियो क्लिप वायरल हो रही है जिसके अंदर गौ रक्षक जो है वो हल्द्वानी में बिरयानी की दुकानों को बंद करने की मांग कर रहे हैं। उनका जो कहना है खुद सुनिए।
इसके अलावा बिरयानी की दुकानों में हिंदुओं को हलाल मांस की बिरयानी बेचकर उनका धर्म भ्रष्ट करने का कार्य किया जा रहा है।
साथ ही साथ आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप वायरल हुई है, बताई गई है कि ये अफसर के घर की है, जहां कुछ बंदूक ताने हुए लोग, जी हाँ बंदूक ताने हुए लोग, बेरोजगार लोग घुसते हैं और लूट लेते हैं अफसर को सोना, कैश, मोबाइल फोन, यहाँ तक के गाड़ी भी लूट के ले जाते हैं। और वीडियो क्लिप काफ़ी वायरल होती है, जिसके अंदर साफ तौर से देखा जा सकता है कि ये कोई गैंग ऑफ वासेपुर मूवी की शूटिंग नहीं चल रही है, मामला इंदौर का बताया जा रहा है। पत्रकार का कहना है कि जिस तरीके से बेरोजगारी के चलते जो लोगों का जहन हो गया है, ये सबसे बड़ा रीज़न बताया जा रहा है ऐसी वारदातों का।
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
साथ ही साथ आपको बता दें कि सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर के ये आरोप लगाया है कैंडिडेट्स ने कि पेपर लीक हुआ है और उसके बाद जिस तरीके से विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, बताया जा रहा है कि 17 और 18 फरवरी को हुई सिपाही भर्ती परीक्षा में पेपर लीक होने का आरोप लगाते हुए हजारों कैंडिडेट जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और री एग्जाम की मांग कर रहे हैं। अब सोशल मीडिया पर जब ये अपडेट्स आए और स्टूडेंट्स की तरफ से ये देखा गया कि वो लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और री एग्जाम की मांग कर रहे हैं, तो उसी दौरान ये क्लिप भी वायरल निकल के आई, जहां आज तक के पत्रकार जो है वो ग्राउंड पर थे और यहां तक के टीवी नाइन जो चैनल है, न्यूज़ चैनल है, उसके पत्रकार भी जो है वो ग्राउंड पर उतरे हुए थे। और किस तरीके से आज तक के पत्रकार को गोदी मीडिया गो बैक के नारे लगा करके वहां से भगाया गया। यहां तक के टीवी नाइन, जी हाँ टीवी नाइन न्यूज़ चैनल के लाइव चैनल पर जो है लाइव शो के अंदर एक कैंडिडेट ने पत्रकार से पूछ लिया कि आपकी मीडिया को लोग बिकाऊ मीडिया क्यों कहते हैं।
के बाद पेपर लीक हो जाता है जिससे इन जिससे इन।
तो यहाँ तो गोदी मीडिया की ज़बरदस्त फजीयत होती हुई दिख रही है, जहाँ ग्राउंड लेवल पर लोगों को पता है कि मीडिया किस लेवल पर काम करती है और अभी उनका जो गुस्सा है वो उभरता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ शेयर कर दे कि मुफ्ती सलमान अजहरी के हवाले से क्या अपडेट है, आपको याद होगा कि एक बयान के मामले में जिसको भड़काऊ बयान बताते हुए उनके ऊपर कार्रवाई की गई और लगातार एक के बाद दूसरे जेल उनको भेजा जाने लगा। और जिस तरीके से ये अपडेट्स आ रहे थे, अपडेट जो लेटेस्ट आई थी उसके मुताबिक उनको बेल मिल गई थी, लेकिन जमानत नहीं मिली क्योंकि उनके ऊपर पीएसीए यानी prevention of anti social activities act के तहत उनको फिर से डिटेन कर लिया गया है। और रिपोर्ट के मुताबिक वडोदरा जेल में उनको भेज दिया गया है। और ये जो एक्ट लगाया गया है ये ख़तरनाक लोगों पर, ड्रग ऑफेंडर पर, इमोरल ट्रैफिक ऑफेंडर और प्रॉपर्टी ग्रैबर जैसे लोगों पर लगाया जाता है जो ऐसे कामों में करते हैं, ऐसे कामों को करते हैं। मुफ्ती के ऊपर ये धारा लगा करके सोशल मीडिया पर लोग काफ़ी नाराज़ हुए। बताया जा रहा है कि जिस एक्ट के तहत उनको डिटेन किया गया है पीएसीए, उसके अंदर चार से एक साल तक की जेल होती है, यानी चार महीने से एक साल तक की जेल होती है। तो सोशल मीडिया पर इस वजह से भी इस अपडेट को लेकर के खासा चर्चा है। साथ ही साथ आपके साथ शेयर कर दे, आपके साथ अपडेट बीजेपी कर्नाटका के इंस्टाग्राम पेज के हवाले से है। ऑस्ट्रेलियन सिंगर है, जी हाँ, जानी मानी सिंगर है, नाम है लेंका क्रेपैक। अब उनका गाना जो है वो रील में इस्तेमाल कर लिया गया, जहां प्रधानमंत्री मोदी के लिए एडिटिंग की गई थी, रील बनाई गई थी और उसके अंदर इस गाने का इस्तेमाल करके, जिसका नाम था एवरीथिंग एट वंस। उसके बाद हुआ ये कि इस गाने का इस्तेमाल किया, पीएम मोदी की वीडियो एडिट करी, तो इसी पर ऑस्ट्रेलियन सिंगर लेंका ने कमेंट पास कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने इस गाने के लिए अप्रूव, अप्रूवल नहीं दिया है, यानी उनका कहने का मतलब है कि जो वीडियो के अंदर गाना इस्तेमाल किया है उनका, उस गाने के लिए उनसे अप्रूवल नहीं मांगा गया है। तो पहले तो लोगों ने ट्रोलिंग करी कि ये तो स्टीलिंग कम्स नेचुरली, तो दूसरी तरफ कुछ लोग काफ़ी भड़क गए। उन्होंने कहा कि रील्स बना रहे हैं, रील्स में आपके गाने की क्या ज़रूरत है। जिसका जवाब देते हुए लेंका ने कहा कि अगर एडवर्टाइजिंग और पॉलिटिकल मैसेज के लिए गाने का इस्तेमाल किया जा रहा है तो परमिशन लेनी पड़ेगी। अब इस दावे के बाद जो है वो बीजेपी कर्नाटका के इंस्टाग्राम पेज से इस वीडियो को हटा लिया गया, अलग फजीहत होते हुए दिखी। साथ ही साथ शेयर कर दें कि ध्रुव राठी किस वजह से ट्रेंड कर रहे हैं, उनकी एक रीसेंट वीडियो आई है। इस वीडियो का नाम उन्होंने रखा है, जो टाइटल है वो अलग है, लेकिन थंबनेल में लिखा है the dictator with the question mark. अब जाहिर सी बात है कि इस वीडियो के अंदर ध्रुव राठी ने बीजेपी पर सीधा हमला बोला है। नहीं देखी वीडियो तो देख लीजिएगा, कमेंट में पिन भी कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। लेकिन यहां पर ट्विटर के अंदर क्या चल रहा है, ट्विटर के अंदर चल रहा है कि ध्रुव की वीडियो ने ट्विटर पर आग लगा दी है। बताया जा रहा है कि 6 मिलियन व्यूज 24 घंटे में पार किए हैं। टॉप 50 हैंडल्स जो ट्विटर के हैं उन्होंने इन वीडियोस को शेयर किया है और छोटे-छोटे क्लिप्स जो हैं ध्रुव राठी की वो तक 4 मिलियन पार कर चुकी हैं ट्विटर पर। इसका मतलब इस वक्त सोशल मीडिया पर ट्विटर पर जिस तरीके से ध्रुव राठी ट्रेंड कर रहा है उसके पीछे लगभग 10 मिलियन व्यूज है ट्विटर पर, और यूट्यूब पर तो अभी 5 मिलियन पार कर रहा है। और लगातार बड़े-बड़े हैंडल्स जो है वो ध्रुव की इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं जिसके अंदर उन्होंने बीजेपी को सीधा जवाब देने की कोशिश करी है। यहां तक कि सोशल मीडिया के यूजर जो है वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जो काम 10 साल में ये पत्रकार नहीं कर पाए, जो कि अपने आप को पत्रकार कहते हैं, जो ये काम नहीं कर पाए 30 मिनट के अंदर, यानी 30 मिनट की वीडियो में ध्रुव राठी जैसे यूट्यूबर ने करके दिखा दिया है। यहां तक कि जो लोग ध्रुव को पसंद भी नहीं करते थे, कि यूजर उनका यही दावा है कि उन्होंने ध्रुव को कभी पसंद नहीं किया है, लेकिन इस वीडियो के बाद उन्होंने जिस तरीके से इस वीडियो में बताया ध्रुव ने, उसके बाद इनका माइंड चेंज हुआ है और जिस तरीके से ये वीडियो वायरल हो रही है, कई अनभक्त भी इस वीडियो को देख करके चौंक रहे हैं और सोचने पर मजबूर हो रहे हैं, मजबूर हो गए हैं ध्रुव की वीडियो को शेयर करने के लिए। सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि जो सबसे बड़ा खतरा है डिक्टेटरशिप को, वो पहले इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट यानी रवीश कुमार से है, इंडिपेंडेंट यूट्यूबर यानी ध्रुव राठी से है, इंडिपेंडेंट फैक्ट चेकर यानी मोहम्मद जुबैर से है और जाहिर सी बात है सीसीटीवी कैमरा से भी है।
मुझे क्यों तोड़ा?
सोशल मीडिया की वायरल खबरों में आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में जरूर बताएं। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।